नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं जो हमारा प्रैक्टिस सेट चल रहा है और आज का जो हमारा प्रैक्टिस सेट है, ये प्रैक्टिस सेट हो जाता है हमारा टॉप पचास क्वेश्चन के लिए। टॉप पचास क्वेश्चन इसमें किसके मिल जाते हैं? तो टॉप पचास जो क्वेश्चन है वो आपको मिल जाते हैं यहाँ पर साइंस के, यानी सामान्य विज्ञान के, ठीक है। सामान्य विज्ञान के टॉप पचास क्वेश्चन है और ये टेस्ट हो जाता है और ये टेस्ट नंबर हो जाता है हमारा वन। इंपॉर्टेंट टेस्ट है और ये पचास क्वेश्चन का है और इसमें आपको सारे जो है बेहतरीन क्वेश्चन जो है आपको मिलने वाले हैं। इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में, ठीक है। हर बार जो है और UPPSC के द्वारा जो है इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको देख लेनी है। और सेट के बाद में जो है इसकी हम PDF भी प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है। फ्री PDF आपको मिल जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको टेलीग्राम का लिंक। तो चलिए देर बिल्कुल नहीं करेंगे, शुरू करेंगे। आज का हमारा टेस्ट नंबर हो जाता है वन साइंस का, ठीक है। इसी तरह के सभी जो टॉपिक हैं, सभी जो सब्जेक्ट हैं, उनके टेस्ट जो हमारे चैनल पर चल रहे हैं। तो चलिए शुरू करेंगे आज के हमारे पहले क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन हमारा क्या हो जाता है आज की वीडियो का, इंपॉर्टेंट ये सेशन होने वाला है और सारे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं इंपॉर्टेंट। निम्नलिखित युग्मों में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? नहीं आपसे पूछा गया कौन सा हो जाएगा जो सही सुमेलित इसमें से नहीं दिया गया है। आपको पाँच से सात सेकंड का जो समय मिलता है क्वेश्चन को करने का, आप कर सकते हैं और हमें आंसर बता सकते हैं। और इसको करने के बाद भी जो है आप अपना स्कोर हमें बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कितने आपके जो है क्वेश्चन सही होते हैं, ठीक है। पचास क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चन हो जाते हैं। इधर आपके मात्रक दिए गए हैं, इधर आपके दिए गए हैं जो मात्रक हो जाते हैं इनकी, ठीक है, ऐसा ही मात्रक हो जाते हैं। आपसे पूछा गया कौन सुमेलित नहीं है, तो सबसे पहले बात करेंगे जो दबाव या फिर दाब हो जाता है, इसका जो मात्रक होता है वो हो जाएगा हमारा पास्कल। लेंस की क्षमता मापी जाती है, ये मापी जाती है आपकी डायोप्टर में, ठीक है, डायोप्टर हो जाता है जिसमें लेंस की क्षमता मापी जाती है। इधर ऊष्मा की बात करेंगे तो ऊष्मा की जो इकाई हो जाती है वो हो जाती है जूल, ठीक है, ऊष्मा का मात्रक जूल हो जाता है। और रेडियो एक्टिव का जो पदार्थ की सक्रियता का ये क्यूरी नहीं होगा, तो रेडियो जो एक्टिव पदार्थ की जो सक्रियता की जो माप करता है वो हो जाता है आपका बैकुरल, ठीक है, ये हो जाता है यहाँ पर बैकुरल कुछ इस तरह से, ठीक है। आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित नहीं है, तो केवल डी हो जाएगा जो आपका यहाँ पर सुमेलित नहीं दिया गया है, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर दो हो जाएगा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कूटों की सहायता से सही उत्तर का आपको चयन भी करना है। तो यहाँ सूची एक दी गई है, इधर आपकी सूची एक में आपकी भौतिक राशियाँ हो जाती हैं और सूची दो में आपकी हो जाती है जो एसआई इकाई। तो आपको बताना है इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा। इनको जो है आपको सुमेलित करना है और सुमेलित के काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे आपकी परीक्षा में।
तो सबसे पहले जो दाब का है हम आपको पहले क्वेश्चन में बता चुके हैं, दाब का जो मात्रक है वो हो जाता है हमारा पास्कल, ठीक है। इसके बाद शक्ति का, शक्ति और बल का जो है ये न्यूटन हो जाएगा। तापक्रम जो मापा जाता है ये मापा जाता है आपका केल्विन में, ठीक है। ऊर्जा की बात करें तो ऊर्जा की जो इकाई हो जाती है वो हो जाती है जूल। इसी तरह के क्वेश्चन आपको सुमेलित करने के लिए दिए जाते हैं। चाहे आपसे पूछ लिया जाएगा कौन सा इनमें से सुमेलित नहीं है, आपसे पूछ लिया जाएगा इनमें से कौन सा सुमेलित है, या आपको इसी तरह से सुमेलित करने के लिए दे दिए जाएंगे जिस तरह से ये क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, ठीक है। इस तरह से ए का तीन हो जाएगा, ठीक है, और बी का एक हो जाएगा, बी का एक दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर चार में, डी का हो जाता है, सी का हो जाएगा हमारा दो और डी का हो जाता है हमारा चार। इस तरह से ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका यहाँ पर करेक्ट दिखाया गया है, ठीक है। कौन सा हो जाएगा तो डी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट माना जाएगा। अगला क्वेश्चन दिखाया गया है रिंगलमैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित में से घनत्व मापन में होता है। किसके घनत्व मापन में होता है रिंगलमैन जो आपका होता है रिंगलमैन स्केल? तो ध्वनि मापन में, कोहरा मापन में, धुआं मापन में या फिर प्रदूषित जल को मापने में। पाँच से सात सेकंड का केवल आपको समय मिलेगा, इससे ज़्यादा आपको समय हम नहीं दे सकते हैं। इसका आपको करेक्ट आंसर बताना है। रिंगेलमैन स्केल जो है ये किसको मापता है? तो जो रिंगेलमैन स्केल है इसका जो प्रयोग है वो किया जाएगा आपका धुएं को मापने में। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। और अगर रिंगेलमैन स्केल की बात करेंगे तो इसका जो आविष्कार है वो किसके द्वारा किया गया है? तो इसका जो आविष्कार किया गया है तो ये फ्रांस के हो जाते हैं, ठीक है। कहाँ के हो जाते हैं? फ्रांस के हो जाते हैं और इनका नाम है मैक्सी मिलेन रिंगलमैन। उन्हीं के नाम पर जो है रिंगलमैन स्केल इसका नाम पड़ा है। कहाँ के हो जाते हैं? फ्रांस के। नाम क्या है? तो नाम भी हम यहाँ बता देते हैं आपको, मैक्सी मिलेन, मैक्सी मिलेन रिंगलमैन, ठीक है, ये इसका नाम हो जाता है, ठीक है। ये आविष्कारक हो जाते हैं और ये फ्रांस के हो जाते हैं। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से पकड़ लेनी है। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा चार नंबर दिया गया है, निम्नलिखित में से रेडियो सक्रियता का मापक क्या है? रेडियो सक्रियता का मात्रक कौन सा हो जाएगा? मात्रक से जो है काफ़ी क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछे जाते हैं। टॉप क्वेश्चन, टॉप पचास क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं सभी परीक्षाओं के लिए। यूपीपीएससी की कोई सी भी आप एग्जाम दे रहे हैं सबके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आपसे पूछा गया है इनमें से रेडियो सक्रियता का जो मात्रक है कौन सा नहीं है, ठीक है, नहीं आपसे पूछा गया है। तो जो रेडियो सक्रियता का मात्रक है तो इनमें से हो जाता है आपका बैकुरल भी हो जाता है, रदरफोर्ड भी हो जाता है और एक आपका क्यूरी भी हो जाता है। ये सभी तीन जो हैं ये दिए गए हैं आपके रेडियो सक्रियता के मात्रक। आपसे पूछा गया कौन सा नहीं है तो इनमें से केवल एक हो जाएगा, ये हो जाएगा आइंस्टीन, ठीक है। आइंस्टीन जो है रेडियो सक्रियता का मात्रक नहीं है। इतनी बातें यहाँ से आपको समझ लेनी है, ठीक है। तीन हो जाएंगे इसके मात्रक, बैकुरल, रदरफोर्ड और क्यूरी। आइंस्टीन इसका जो है आंसर हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। ये इससे संबंधित आपका नहीं है।
बल न्यूटन के समरूप युग्म को चुनिए। बल न्यूटन की, बल का जो मात्रक है वो हो जाता है आपका न्यूटन, ठीक है। और इसी तरह से आपको चुनना है जो समरूप है, जो इसके समान बिल्कुल दिया गया है। तो इंटरनेट जो है ये ईमेल से संबंधित नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा। शक्ति यूनिट नहीं होगी, आयतन मीटर नहीं होगा। तो यहाँ जो है धारा को एम्पेयर में मापा जाएगा, यानी यहाँ मात्रक की बात की गई है तो धारा को जो मापा जाता है वो एम्पेयर में मापा जाता है और बल को मापा जाता है न्यूटन में। इस तरह से ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ये आपका करेक्ट हो जाता है, ठीक है। और ये ठीक है, तो इंटरनेट को जो है नहीं मापा जाएगा किसी में भी। शक्ति को अगर मापा जाएगा तो शक्ति का जो मात्रक है वो वाट हो जाता है, तो यूनिट नहीं होता है, गलत हो जाता है। आयतन का जो मात्रक है वो हो जाता है आपका मीटर इस क्यूब, ठीक है, मीटर क्यूब यहाँ पर हो जाता है। इस तरह से ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ध्वनि की प्रबलता निम्नलिखित में से मापी जाती है। जो ध्वनि की प्रबलता है वो मापी जाती है आवृत्ति में, डेसिबल में, वेग में या फिर तरंग दैर्ध्य में। ध्वनि प्रबलता निम्नलिखित में से मापी जाती है। तो ध्वनि प्रबलता जो मापी जाएगी ये मापी जाती है आपकी डेसिबल में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और ध्वनि की जो प्रबलता है, जो उसकी तरंगें होती है आयाम पर निर्भर करती हैं और इनको जो है मापा जाता है आपका डेसिबल में, ठीक है। इतनी बातें भी आपको यहाँ से याद रखनी है। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा डेसिबल क्या है। ये सभी क्वेश्चन जो है आपसे पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में। डेसिबल क्या है? तो डेसिबल हो जाता है आपका ध्वनि स्तर की एक मापक इकाई, ठीक है। ये वाद्य यंत्र नहीं है, शोर या तरंग दैर्ध्य भी नहीं है और एक संगीत स्वरक भी नहीं है। तो ये हो जाता है आपका ध्वनि स्तर की एक माप हो जाती है डेसिबल, ठीक है। इसमें अपनी ध्वनि को मापा जाता है, ध्वनि की जो प्रबलता होती है उसको मापा जाता है, कितनी आवाज़ है, ठीक है, उसको मापा जाता है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ लेनी है। अगला क्वेश्चन है, सूची में आपकी राशि दी गई है, सूची दो में आपकी इकाई दी है, उनके साथ जो है सुमेलित करना है और दिए गए कूट से जो है सही उत्तर का भी आपको चुनाव करना है। सूची एक देख लेते हैं हम, सूची एक हो जाती है, इसमें आपकी राशि दी गई है और सूची दो में आपके दिए गए हैं इकाई, कौन सा किससे संबंधित हो जाता है ये हम देख लेते हैं। तो आपको जो है यहाँ पर भी जो है सुमेलित करना है, उच्च वेग किससे संबंधित हो जाएगा, तो उच्च वेग जो है ये आपका हो जाता है मैक से संबंधित, ठीक है। उच्च वेग आपका मैक से संबंधित हो जाएगा। जो तरंग दैर्ध्य होती है उसकी इकाई मानी जाती है आपकी एंगस्ट्रैम। दाब जो है ये पास्कल से आ, मापा जाता है और ऊर्जा जो है मापी जाती है आपकी जूल में। इस तरह से यहाँ पर जो है आपके सभी करेक्ट हो जाते हैं। और ए का एक हो जाएगा, ए का वन हो जाएगा, बी का टू हो जाएगा, सी का तीन और डी का आपका फोर हो जाएगा। इस तरह से ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका माना जाएगा, ठीक है। ये सारे जो हैं ये आपको याद रख लेने हैं, इनसे ही आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। अगला क्वेश्चन दिया गया है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कोड से जो है सही उत्तर का भी आपको चुनाव करना है। एक तरफ आपकी भौतिक राशियाँ दी गई हैं, एक तरफ आपकी दी जाती हैं इकाई, ठीक है। कौन सा किससे संबंधित है ये आपको बताना है। और इन क्वेश्चन को करने का सबसे बढ़िया तरीका है, आपको अगर इनमें से एक पता है तो सबसे पहले उसको लगा लीजिए, उसके बाद जो है फिर आप बाकी लगा लीजिए, ठीक है। ये जो तरीका होता है कि इनसे जो है फटाक से आंसर भी आपका आ जाता है। तो हमें पता है बल का, तो बल का जो है न्यूटन हो जाता है, ठीक है। बल का जो मात्रक है वो हो जाता है हमारा न्यूटन। तो बी का तीन और बी का तीन किस में दिया गया है, तो बी का तीन केवल एक ही ऑप्शन में दिया गया है और वो दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। इस तरह से आप अगर आपको एक पता है तो बहुत से जो काफ़ी क्वेश्चन आपको ऐसे दिखे देखने को मिल जाएंगे आपकी परीक्षा में, जो एक बार आंसर लगाते ही जो है आपका करेक्ट। और इस परीक्षा में काफ़ी क्वेश्चन आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जिनमें अगर सुमेलित करने में एक आपको पता है तो उसी से जो है आपका आंसर लग जाता है, जो इस क्वेश्चन में बिल्कुल वो सेम पैटर्न दिखाया गया है, ठीक है। आपको बल का पता था, बल बिल्कुल नॉर्मल चीज़ें हैं, वो ज़्यादातर स्टूडेंट जानते ही हैं। तो बल न्यूटन से संबंधित हो जाता है और ये दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है और बाकी में नहीं दिया गया है, इसलिए आपको कन्फ्यूज होने की आवश्यकता बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं पड़ेगी, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से समझ लेनी है। तो इसमें आगे की बात करेंगे तो ये हमारा ए का जो है चार हो जाएगा, जो त्वरण है ये मापा जाएगा आपका मीटर में, ठीक है। बी का आपका तीन हो ही गया है। कृत जो कार्य है ये आपका हो जाता है जूल से संबंधित, ठीक है। और आवेग जो है न्यूटन सेकंड में मापा जाएगा। इस तरह से आपका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा यहाँ सी हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारा पारसेक से संबंधित। पारसेक जो है ये हो जाता है, पारसेक से संबंधित क्वेश्चन है। पारसेक इकाई है, तो पारसेक किसकी इकाई है? पाँच से सात सेकंड का आपको केवल समय दिया जाता है। अगर आप क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं और अपनी तैयारी को भी परख सकते हैं, आप जो है कितनी आपकी तैयारी हो गई और कितनी आपकी जो है अभी और करनी है। क्वेश्चन नंबर दस हो जाता है हमारा ये।
और इसका जो करेक्ट आंसर है तो पारसेक हो जाता है ये दूरी की इकाई। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और एक पारसेक जो है किसके बराबर होता है ये भी आपसे पूछ लिया जाता है आपकी परीक्षा में। तो एक पारसेक बराबर होता है तीन पॉइंट जीरो आठ गुना दस की पावर सोलह, ठीक है। ये होता है आपका एक पारसेक बराबर दूरी की इकाई, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर एक पारसेक, ठीक है। ठीक है, इतनी चीज़ें आपको यहाँ से याद रखनी है। बाकी जो है जो ऑप्शन है वो आपके गलत हो जाते हैं, ठीक है। पारसेक जो है दूरी की इकाई है और इसका जो मान होता है वो हो जाएगा आपका यहाँ पर ये दिखाया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है लंबाई की जो है सबसे छोटी इकाई क्या है। जो लंबाई होती है उसकी सबसे छोटी इकाई क्या है? तो लंबाई की जो सबसे छोटी इकाई मानी जाती है वो मानी जाएगी आपकी Fermi metre. Option number C यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और एक फर्मी मीटर की जो माप है वो कितनी होती है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो एक फर्मी मीटर बराबर होता है दस की पावर माइनस फिफ्टीन, ठीक है। इस तरह से जो है ये यहाँ पर आ जाएगा मीटर, ठीक है। दस की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर ये हो जाती है माप एक फर्मी मीटर की, ठीक है। ये माइनस में जो है मान यहाँ पर दिया गया है, तो आप समझ सकते हैं कितनी छोटी माप ये हो जाती है, ठीक है। तो सी हो जाता है यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा जो दिया गया है, फर्मी वह मात्रक है जो व्यक्त करता है। जो फर्मी है वो क्या व्यक्त करेगा, फर्मी आपसे पूछा गया है। तो फर्मी अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में हमने बताया है आपको। तो फर्मी जो है एक लंबाई की इकाई हो जाती है, ठीक है। इसमें जो है आपको मापी जाती है लंबाई, ठीक है। और ये हम आपको ऊपर वाले क्वेश्चन में बता चुके हैं इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है जो प्रकाश वर्ष है वो क्या हो जाएगा। प्रकाश वर्ष होता है तो प्रकाश वर्ष क्या होता है, आधे स्टूडेंट जानते हैं कि प्रकाश वर्ष क्या होता है। पाँच से सात सेकंड का आपको समय दिया जाता है इस क्वेश्चन के बारे में सोचने के लिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी, ये होता है हमारा एक प्रकाश वर्ष, ठीक है। प्रकाश होता है उसके बाद जो वर्ष होता है, तो प्रकाश जो है एक वर्ष में कितना जा रहा है, एक प्रकाश वर्ष ये कहलाया जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका माना जाएगा। और एक प्रकाश वर्ष की जो दूरी होती है, एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है, कितने मीटर होता है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ हम बात करेंगे, ये हो जाएगा नौ पॉइंट छियालीस गुना दस की दस की पावर पंद्रह मीटर, ठीक है। इस तरह से जो है ये हो जाएगी इसकी माप, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ लेनी है, ये भी आपसे क्वेश्चन में अलग से पूछ ही लिया जाएगा, ठीक है। एक प्रकाश वर्ष बराबर कितने मीटर होगा, तो नौ पॉइंट छियालीस गुना दस की पावर पंद्रह जो है मीटर ये हो जाएगा, ठीक है। इतना आपको यहाँ से समझ लेना है। सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर।
और यहाँ से इससे एक क्वेश्चन और बन सकता है आपका, प्रकाश की चाल भी आपसे पूछी जा सकती है। तो प्रकाश की जो चाल होती है वो होती है आपकी तीन गुना दस की पावर आठ मीटर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी, ये हो जाती है आपकी प्रकाश की चाल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये हो जाता है, क्योंकि यहाँ से एक तो इससे भी क्वेश्चन बनता है आपका नौ पॉइंट छियालीस गुणा दस की पावर पंद्रह मीटर, और एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बन सकता है तीन गुना दस की पावर आठ मीटर, और एक क्वेश्चन तो ये प्रकाश वर्ष क्या होता है, ठीक है, तो ये भी यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा, समय की इकाई निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है। जो समय की इकाई है वो कौन सी इनमें से नहीं है, ये आपको बताना है। वर्ष हो जाएगा, प्रकाश वर्ष, दिन या फिर घंटा, इनमें से कौन सी नहीं है वो आपको बताना है। तो ये हो जाएगा जो वर्ष है ये जो है आपका समय को दर्शाएगा, ठीक है। दिन है ये भी समय को दर्शाएगा कि एक दिन हो गया है। घंटा जो है ये भी आपका समय को दर्शाएगा, ठीक है, एक घंटा हो गया है, एक मिनट हो गया है। इस तरह से घंटा भी जो है मात्रक हो, घंटा भी जो है ये समय को दर्शाएगा। लेकिन जो प्रकाश वर्ष है ये जो है समय को नहीं दर्शाएगा। क्यों नहीं दर्शाएगा? क्योंकि जो प्रकाश वर्ष है ये जो है दूरी हो जाती है जो सूर्य के प्रकाश के द्वारा चली गई है एक वर्ष में, ठीक है। ये जो दूरी है ये प्रकाश के द्वारा चली गई जो सूर्य का प्रकाश है, ठीक है, वैसा कोई प्रकाश नहीं है, ये सूर्य का प्रकाश है जो एक साल में चला है, तो वो हो जाती है हमारी प्रकाश की दूरी, ठीक है। और ये जो है कोई जो है दूरी का मात्रक नहीं माना जाएगा, ठीक है। इसलिए आपका जो समय की इकाई नहीं है तो केवल सी हो जाएगा, जो आपका समय की इकाई नहीं माना जाएगा, ठीक है। इसको जो है नहीं माना जाता है समय की इकाई। हालांकि ये समय को ही बताएगा, एक प्रकाश वर्ष एक वर्ष हो गया है, लेकिन समय की जो है ये माप नहीं माना जाता। अगला क्वेश्चन है कार्य का मात्रक क्या है। कार्य का मात्रक क्या है? अगर आप क्वेश्चन जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और अपनी तैयारी को परख भी सकते हैं। फिलहाल कार्य का मात्रक आपसे पूछा गया है, तो कार्य का जो मात्रक है वो हो जाता है हमारा जूल। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और कार्य की बात करेंगे तो कार्य बराबर हो जाता है आपका, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन, ठीक है। ये हो जाता है यहाँ पर इसका फॉर्मूला जो होता है, ठीक है। कार्य बराबर बल गुना विस्थापन जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ये हो जाता है इनका फॉर्मूला। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से नहीं है कौन सा सुमेलित इनमें से, वो आपको बताना है।
तो इनमें से जो नोट की बात करेंगे, नोट जो है संबंधित हो जाता है जो जहाज़ उसके जहाज़ के चाल की जो माप होती है, तो नोट जो है जहाज़ के द्वारा चली गई माप हो जाती है। नोटिकल मील की बात करेंगे तो ये भी आपका संबंधित हो जाता है नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी की इकाई को नोटिकल मील कहा जाएगा, ठीक है। इतनी बात आपको समझ लेनी है। इसके बाद जो एंगस्ट्रॉम है ये हो जाता है प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की इकाई, ये हो जाता है आपका एंगस्ट्रॉम। और इसके बाद आ जाता है प्रकाश वर्ष, तो समय मापन की इकाई ये नहीं होगी, ये आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा। और आपसे पूछा गया गया है तो आपसे पूछा गया है इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं है, तो केवल डी हो जाता है जो इसमें से आपका सुमेलित नहीं दिया गया है। क्यों नहीं दिया गया है? क्योंकि प्रकाश वर्ष जो है वो एक वर्ष में चली गई प्रकाश की दूरी है, ठीक है। और ये जो समय मापन की कोई इकाई नहीं इसको माना जाता है, ठीक है। इसका जो फॉर्मूला है वो हम आपको बता चुके हैं, नौ पॉइंट छियालीस गुना दस की पावर पंद्रह। दोबारा से हम लिख के आपको बता देते हैं, नौ पॉइंट छियालीस गुना दस की पावर पंद्रह मीटर, ठीक है। इस तरह से जो है आप लिखेंगे, बार बार आप लिखेंगे तो ये आपके जो है फिर याद हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है, जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है वो किसकी इकाई हो जाती है? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो इकाई है ये हो जाती है आपकी ऊर्जा की। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा। ऊर्जा की जो इकाई है ये माना जाता है आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट को, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा निम्नलिखित एसआई यूनिटों में कौन सी सुमेलित नहीं है? जो आपकी दी गई हैं एसआई यूनिट, इनमें से कौन सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं आपकी UPPCS की परीक्षाओं में और सभी परीक्षाओं में जो है इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो आपसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में निम्नलिखित में से एसआई यूनिटों की एसआई यूनिटों में कौन सा जो है सुमेलित नहीं दिया गया है। तो सबसे पहले जो कार्य का मात्रक हो जाता है वो जूल हो जाता है, ये आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो बल का मात्रक है वो हो जाता है आपका न्यूटन। द्रव्यमान जो है ये हो जाता है आपका किलोग्राम का मात्रक। और दाब जो है ये आपका डाइन से संबंधित नहीं है, ये आपका यहाँ पर गलत दिखाया गया है, ठीक है। दाब जो है ये किसका मात्रक हो जाएगा? तो दाब का जो मात्रक है वो क्या हो जाएगा? तो दाब का मात्रक हो जाता है आपका पास्कल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है और आपका जो करेक्ट हो जाएगा वो भी हो जाएगा आपका टी, यानी दाब और डाइन जो है ये संबंधित आपस में नहीं है, ठीक है। ये ऐसा यूनिटों में से गलत हो जाता है आपका। दाब का जो मात्रक है वो हो जाता है हमारा पास्कल, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर ये हो जाता है। मात्रकों से काफ़ी क्वेश्चन जो है आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, हर बार पूछे जाते हैं मात्रकों से क्वेश्चन।
सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कूट से जो है सही उत्तर का भी आपको चयन करना है। तो यहाँ देख लेते हैं सूची एक में आपको क्या क्या दिया गया है और सूची दो में आपको क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले बात करनी है हमें जो हमें पता है, तो हमें इसमें से कोई सा पता है तो हम उसको लगा सकते हैं और नहीं पता है तो भी हम जो है इसको देख लेते हैं करने के बाद। तो हमें पता है जो क्यूसेक है इसमें जो है मापी जाती हैं पानी की जो धारा होती है उसको जो है मापा जाता है, यानी द्रव का जो प्रवाह है वो मापा जाएगा क्यूसेक में। क्यूसेक में क्यों हमें पता है, क्योंकि जो बांध बनते हैं उनमें जो है वो क्यूसेक में पानी छोड़ा जाता है, गंगा में नदियों में जो है इसमें पानी आता रहता है तो क्यूसेक में ही मापा जाता है। तो इस तरह से हम केवल जानते हैं जो क्यूसेक है ये हमारा मापा जाएगा आपका पानी की दर या फिर द्रव प्रवाह की दर। द्रव प्रवाह की दर मापी जाएगी आपकी क्यूसेक में, तो ए का हमारा तीन हो जाता है और ए का तीन हमारा दिया गया है दो ऑप्शन में, तो दो तो आपके यहाँ पर एलिमिनेट आप कर ही सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा दिया गया है दोनों में बी का चार, तो बी का हमारा चार हो जाएगा, इसका मतलब ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्यों जो बाइट होती है ये जो है इकाई हो जाएगी आपकी कंप्यूटर की, ठीक है। और बाइट जो है ये आपका कंप्यूटर से संबंधित हो जाती है। इसके बाद रिक्टर की बात करेंगे तो रिक्टर आपकी भूकंप की जो है तीव्रता मापी जाती है रिक्टर पैमाने पर, और बार जो है ये आपका दाब से संबंधित यहाँ पर हो जाएगा। इस तरह से हम इसका करेक्ट आंसर लगा सकते हैं। ए का हमारा हो जाता है तीन, ठीक है, बी का हो जाता है हमारा चार, सी का हो जाता है एक और डी का हो जाता है हमारा दो। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपने बता दिया है क्यूसेक ये पानी के जो दर है, जो प्रवाह दर है उसको मापेगा। बाइट जो है कंप्यूटर का एक क्षमता होती है जो उसको संग्रहण करती है, जो उसको जिस उसमें डाटा भरा जाता है वो जो है बाइट में ही भरा जाएगा और बाइट में जो है उसका मापन किया जाता है। भूकंप की जो मापन है वो किया जाता है आपका रिक्टर पैमाने पर, और बार जो है ये वायुमंडलीय दाब का मात्रक आपका हो जाता है, ठीक है। तो बार जो है किसको नापेगा, ये आपका नापता है दाब को, वायुमंडलीय दाब को। इस तरह से ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिखाया गया है हमारा यहाँ पर सूची को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कूट से जो है सही उत्तर का भी आपको चयन यहाँ पर करना है। और यहाँ फिर से दिखाया गया है जो आपकी तरंग दैर्ध्य है, ऊर्जा है, ध्वनि तीव्रता, आवृत्ति, ठीक है, इनको किस किस में मापा जाता है। साइंस में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको मिलेंगे सुमेलित देखने का, क्योंकि छोटे छोटे जो हैं शॉर्ट क्वेश्चन यहाँ पर होते हैं, तो उनको जो है वो सुमेलित करने के लिए आपसे दे दिए जाते हैं मात्रकों से संबंधित। और एक क्वेश्चन तो आपका हंड्रेड परसेंट आना ही है, ठीक है, ये तो आप लिख के रख सकते हैं बिल्कुल, कि इसी तरह का क्वेश्चन आपसे देखने को मिल जाएगा। और यहाँ दिया गया है जो आपकी तरंग दैर्ध्य होती है, तो तरंग दैर्ध्य किससे संबंधित हो जाएगी ये आपको बता देना है।
तो तरंग दैर्ध्य आपकी जो ये संबंधित हो जाती है एंगस्ट्रॉम से संबंधित हो जाती है आपकी तरंग दैर्ध्य, ठीक है। ऊर्जा की बात करेंगे तो ऊर्जा का जो मापन है वो किया जाएगा आपका जूल में। ऊर्जा का जो मापन है वो किया जाएगा आपका जूल में। ध्वनि की तीव्रता ये तो सभी जानते हैं आपकी मापी जाती है किसमें, डेसिबल में, ठीक है। और आवृत्ति जो है हर्ट्ज में मापी जाती है, कितनी आवृत्ति होगी, कितने हर्ट्ज आवृत्ति होगी, ये जो है आवृत्ति मापी जाती है। इस तरह से अब आप लगा सकते हैं, ए का आपका दो हो जाना चाहिए, ए का आपका दो दिया गया है तो सबसे पहले में ही देख लेते हैं, ए का दो, बी का हो जाता है हमारा तीन, सी का हो जाता है हमारा चार और डी का हो जाता है हमारा एक। और बिल्कुल करेक्ट आंसर जो है आपका यही माना जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है आपके सभी सही दिए गए हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। आपने समझ लिया, तरंग दैर्ध्य एंगस्ट्रॉम से संबंधित हो जाती है, ऊर्जा जूल से संबंधित हो जाती है, ध्वनि तीव्रता डेसिबल से और आवृत्ति जो है हर्ट्ज से संबंधित हो जाती है। अगला क्वेश्चन आपका फिर से जो है सुमेलित करने के लिए दिया गया है, ठीक है। इधर आपकी दी गई है इकाई और इधर आपके जो प्राचलन है वो दिए गए हैं प्राचल, ठीक है। तो ये भी आपने एक नया वर्ड देख लिया, प्राचल किसको कहा जाएगा, तो प्राचल कहा जाता है जो इनसे संबंधित आपकी हो जाती हैं, ठीक है। जिस तरह से वाट से संबंधित ऊष्मा हो जाती है, ऊष्मा को जो मापा जाता है वो मापा जाता है आपका वाट में। इसी तरह से जो है बाकी को हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हमें किसी कोई सा पता है तो हम उसको जो है यहाँ पर लगा सकते हैं। तो नोट की बात की गई है, जो बड़े जहाज़ होते हैं उनको जो मापा जाता है, उनकी जो माप है वो की जाती है आपकी नोट में, जो समुद्री जहाज़ों की गति होती है। न्यूटन की बात, नोटिकल मील की बात करेंगे तो नोटिकल मील हो जाता है ये नौ संचालन से, ठीक है। नोटिकल मील ये नौ संचालन से और नोट है ये समुद्री जहाज़ों से, ठीक है। नोट छोटा बड़ा इसीलिए बड़े से संबंधित हो जाएगा। नोटिकल मील बड़ा वर्ड है तो ये संबंधित हो जाएगा आपका नौ संचालन से, ठीक है। नोट जो है छोटा शब्द है तो ये जहाज से संबंधित आपका हो जाएगा। उल्टा पुल्टा यहाँ पर जो है दिया गया है। कैलोरी की बात करेंगे तो कैलोरी ये संबंधित हो जाती है आपकी ऊष्मा से और वाट जो है ये आपका संबंधित हो जाएगा शक्ति से। इस तरह से आपका कौन सा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, तो आपका संबंधित हो जाता है यहाँ पर ए का आपका दिया गया है चार, बी का दिया गया है आपका तीन, सी का दिया गया है आपका दो और डी का दिया गया है आपका एक। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका माना जाएगा, ठीक है। दोबारा से देख लेते हैं, जो वाट है ये आपका शक्ति से संबंधित हो जाएगा। इसके बाद जो नोट है वो समुद्री जहाज की गति होती है उससे संबंधित हो जाएगा। नोटिकल मील ये नो संचालन में प्रयुक्त होता है और कैलोरी जो है ऊष्मा से संबंधित आपकी हो जाती है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा हो जाएगा जो युग्म सही सुमेलित नहीं दिया गया है यहाँ पर? तो सही सुमेलित नहीं दिया गया है। प्रकाश वर्ष जो है ये आपकी हो जाती है दूरी की इकाई, ठीक है, तो ये तो आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पारसेक जो है समय की इकाई है, तो पारसेक जो है ये समय की इकाई नहीं है, ये किसकी इकाई है? तो ये हो जाती है आपकी लंबाई की इकाई, ठीक है, लंबाई की जो है इकाई मानी जाती है आपकी पारसेक, तो यही आपका हो जाता है यहाँ पर सही। आपसे पूछा गया कौन सा इनमें से सुमेलित नहीं दिया गया है, तो पारसेक जो है समय की इकाई नहीं है, पारसेक हो जाती है एक लंबाई, खगोलीय दूरी मापने की इकाई हो जाती है आपकी पारसेक। डेसिबल में मापा जाता है आपका ध्वनि की तीव्रता को, और हर्ट्ज में जो है आपकी आवृत्ति मापी जाती है, ठीक है। बाकी सभी जो है आपके करेक्ट दिए गए हैं, केवल बी हो जाएगा जो आपका यहाँ पर सही नहीं दिया गया है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा, मेगावाट बिजली को मापने की इकाई है। मेगावाट बिजली को मापने की इकाई है जो उत्पादित की जाती है, ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है, ठीक है। तो मेगावाट किससे संबंधित हो जाता है? तो मेगावाट हो जाता है बिजली से संबंधित, और ये इकाई है जो उत्पादित की जाती है। बाकी आपके जो हैं सभी गलत दिए गए हैं, ठीक है। और इसमें जो है एक चीज़ आपसे पूछी जाती है कि एस एक जो अश्व शक्ति है वो किसके बराबर होती है? एचपी यानी जिसको हॉर्स पावर के नाम से जाना जाता है वो किसके बराबर होती है? तो एक अश्व शक्ति जो होती है ये होती है आपकी 746 वाट के बराबर, ठीक है। 746 वाट बराबर होते हैं आपके एक, एक अश्व शक्ति के, ठीक है। 746 वाट बराबर होते हैं आपके एक अश्व शक्ति के, ठीक है। ये भी आपसे पूछा जाता है एक अश्व शक्ति किसके बराबर होती है। अगला क्वेश्चन है, ऊष्मा की इकाई निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? कौन सी हो जाएगी जो ऊष्मा की इकाई नहीं है? तो कैलोरी जो है ऊष्मा की इकाई हो जाती है, जूल जो है ये भी आपकी ऊष्मा की इकाई हो जाती है, और अर्ग जो है ये भी आपकी ऊष्मा की इकाई हो जाती है। लेकिन सेंटीग्रेड जो है ये ऊष्मा की इकाई नहीं है, ये आपका हो जाता है यहाँ पर गलत, ठीक है। आपसे पूछा गया कौन सा सही नहीं है, तो केवल ए हो जाएगा जो यहाँ पर आपका सही नहीं दिया गया है, ठीक है। ऊष्मा की जो इकाई है वो आपकी सेंटीग्रेड नहीं है, कैलोरी, जूल और अर्ग ये आपकी ऊष्मा की इकाई मानी जाती है। और ये जो सेंटीग्रेड है किसकी इकाई है? तो सेंटीग्रेड हो जाती है ये ताप की इकाई, ठीक है। ताप की इकाई हो जाती है आपकी सेंटीग्रेड, नहीं ताप को जो है वो सेंटीग्रेड में ही मापा जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किलोवाट घंटा मात्रक है। जो किलोवाट घंटा है ये किसका मात्रक है?
तो किलोवाट घंटा जो मात्रक होता है वो हो जाएगा आपका विद्युत ऊर्जा का, ठीक है। इतने किलोवाट घंटा जो है ये बिजली आ गई है, इतने किलोवाट घंटा जो है विद्युत आ गई है, ठीक है। ये जो है विद्युत ऊर्जा का मात्रक हो जाता है आपका किलोवाट घंटा, ठीक है। और इसमें जो है एक किलोवाट किसके बराबर होती है, जो एक किलोवाट होती है, जो एक केवी होती है वो किसके बराबर होती है, तो एक के किलोवाट जो है ये होती है उसके बराबर जो किसी परिपथ में, जो किसी परिपथ में एक घंटे में व्यय होती है उसको जो है एक किलोवाट विद्युत शक्ति कहा जाता है, ठीक है। एक घंटे में जितनी खर्च हो जाएगी उसको जो है एक किलोवाट कहा जाएगा, ठीक है। इतनी बातें भी आपको यहाँ से याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा हो जाएगा जो सही सुमेलित नहीं दिया गया है? तो डेसिबल जो है, डेसिबल ध्वनि तीव्रता की इकाई बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर ये हो जाता है। हॉर्स पावर जिसको एचपी कहा जाता है, ये शक्ति की इकाई हो जाती है, ठीक है। समुद्री मील जो है ये हो जाती है आपकी दूरी की इकाई, ठीक है। समुद्री मील जो है समुद्र में जो दूरी होती है उसको मापने के काम आती है। सेल्सियस जो है ये ऊष्मा की इकाई नहीं है, ये आपका यहाँ पर गलत दिया गया है। तो सेल्सियस किसकी हो जाएगी, तो हमने अभी बताया था आपको, सेल्सियस जो है ताप की इकाई हो जाती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपसे पूछा गया सुमेलित नहीं है तो केवल डी हो जाएगा यहाँ पर भी जो आपका सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन एक है, कितनी तरह से आपसे पूछ लिया गया है ये आप देख सकते हैं। इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपने देख लिया, डी हो जाता है यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है सीजीएस से। सीजीएस प्रणाली में श्याणता गुणांक की इकाई कितनी होती है ये आपको बताना है। कितनी होती है श्याणता गुणांक की इकाई? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है हमारा dyne second centimetre minus square, ठीक है। ये हो जाता है इसका सीजीएस प्रणाली में जो श्याणता गुणांक है ये मानी जाती है डाइन सेकंड सेंटीमीटर जो माइनस स्क्वायर, ठीक है। इस तरह से जो है आप इसका आंसर कर सकते हैं। और कुछ आंसर ऐसे होते हैं जिनको आपको रटना पड़ता है, कुछ याद हो जाते हैं, कुछ करके सीखते हैं, लेकिन कुछ को जो है आप रट कर जो है याद रख सकते हैं। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा माना जाएगा यहाँ पर एक। अगला क्वेश्चन है, रेडियोधर्मिता की इकाई क्या है? रेडियोधर्मिता की इकाई आपसे पूछी गई है, क्या हो जाती है रेडियोधर्मिता की इकाई? तो रेडियोधर्मिता की इकाई जो है वो मानी जाती है आपकी क्यूरी, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से हो जाता है। रेडियो एक्टिव जो पदार्थ होते हैं उनकी जो सक्रियता की इकाई होती है वो होती है आपकी क्यूरी, ठीक है। और किसी भी जो रेडियो एक्टिव सक्रिय, जो रेडियो सक्रिय पदार्थ होता है उसका अगर परिमाप मापना है आपको तो उसमें जो है प्रति सेकंड थ्री पॉइंट सेवन गुना दस की पावर दस उसका विघटन हो जाएगा, ठीक है। और वो कहलाता है आपका एक क्यूरी। कितना हो जाएगा जो प्रति सेकंड जो आपका परिमाप हो जाएगा, तो ये हो जाता है इसका three point seven into ten की पावर टेन, ठीक है। ये इसका जो है इस समय विघटन यहाँ पर हो जाएगा। और ये कितना कहलाएगा, तो ये बराबर हो जाता है आपका एक क्यूरी, ठीक है। एक क्यूरी के बराबर ये आपका हो जाता है। और ये जो आपकी रेडियोधर्मिता है इसका एक और मात्रक होता है, कौन सा होता है, तो रेडियोधर्मिता का एक मात्रक और होता है, वो होता है आपका बेकुरल। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपसे, बेकुरल जो है इसका मात्रक भी माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन चुंबकीय क्षेत्र की इकाई नहीं है? कौन हो जाएगी जो चुंबकीय क्षेत्र की इकाई नहीं है? तो टेस्ला जो है ये आपकी चुंबकीय क्षेत्र की इकाई हो जाती है, गॉस जो है ये भी हो जाती है, और न्यूटन एम्पियर मीटर भी हो जाती है, लेकिन वेबर जो है ये आपकी नहीं है चुंबकीय क्षेत्र की इकाई, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये हो जाता है। चुंबकीय क्षेत्र का जो मात्रक है वो क्या होता है, तो वो होता है आपका सीजीएस, ठीक है। सीजीएस जो है ये आपका चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक हो जाता है। और ये जो वेबर है ये आपका किससे संबंधित हो जाता है, तो वेबर जो है ये आपका चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक एक माना जाएगा, ठीक है। ये माना जाएगा आपका चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक, ठीक है। इंपॉर्टेंट यहाँ से ये हो जाता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है हमारा, चुंबकीय बल क्षेत्र की एसआई इकाई है। जो चुंबकीय बल क्षेत्र की जो एसआई इकाई है वो कौन सी हो जाती है? चुंबकीय बल क्षेत्र की इकाई, क्वेश्चन आपसे किसी भी तरह से जो है पूछा जा सकता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाता है हमारा टेस्ला। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका माना जाएगा, ठीक है। टेस्ला हो जाता है जो आपका चुंबकीय बल क्षेत्र की एसआई इकाई मानी जाएगी। या फिर से आपका पूछा गया है डेसिबल जो है मात्रक है, तो डेसिबल जो है ध्वनि का मात्रक हो जाता है। इस तरह से छोटे छोटे क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है UPPCS में ही पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। डेसिबल मात्रक है तो ये मात्रक हो जाता है आपका ध्वनि का। निम्नलिखित युग्मों में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आपको दिया गया है कौन सा इनमें से सही सुमेलित नहीं है, वो आपको बताना है।
तो इसमें जो है दाब जो है ये पास्कल से संबंधित हो जाता है। ऊष्मा की बात करेंगे ये आपका जूल से संबंधित हो जाएगा। और जो चुंबकीय फ्लक्स है ये हम आपको बता चुके हैं अभी, इसी की बात चल रही थी ऊपर वाले क्वेश्चन में। चुंबकीय फ्लक्स ये वेबर से संबंधित हो जाता है, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स ये वेबर से संबंधित हो जाएगा और इस तरह से तीन आपके सही हो जाएंगे। और प्रेरक तत्व जो है ये आपका ओहम से संबंधित नहीं होगा। तो प्रेरक जो तत्व है ये आपका हो जाता है हेनरी से संबंधित। किससे हो जाएगा? तो ये संबंधित हो जाता है आपका हेनरी से। इस तरह से ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर आपका ये सुमेलित नहीं दिया गया है, ठीक है। बाकी आपके सही सुमेलित दिए गए हैं, लेकिन ये जो है आपका यहाँ पर सुमेलित नहीं दिया गया है। और आपसे पूछा गया कौन सा सही नहीं है, तो सी हो जाएगा जो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर माना जाएगा, ठीक है। दाब पास्कल से हो जाता है, जो ऊष्मा जूल से हो जाती है, और चुंबकीय फ्लक्स जो है वेबर का हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारा, आमतौर पर समुद्र की गहराई मापी जाती है। आमतौर पर जो समुद्र की गहराई मापी जाती है वो किससे मापी जाती है? आमतौर पर समुद्र की गहराई मापी जाती है तो ये मापी जाती है आपकी फैदम से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समुद्र की जो गहराई मापने हेतु फैदम पैमाने का उपयोग किया जाता है, ठीक है, ये आप यहाँ पर बताया गया है। और एक फैदम का जो मान है वो भी आपको याद रखना चाहिए, कभी भी आपसे पूछा जा सकता है। एक फैदम बराबर कितना होगा? तो एक फैदम बराबर हो जाता है आपका 1.83 मीटर, ठीक है, इसके बराबर ये माना जाएगा, ठीक है। 1.83 किसके बराबर हो जाएगा? तो एक फैदम के बराबर होता है आपका 1.83 मीटर, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से इस क्वेश्चन से समझ लेनी है और ये डिटेल वाइज हम जो है बता रहे हैं आपको। और इसमें आपको टॉप जो है 50 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। 50 क्वेश्चन का ही इंपॉर्टेंट टेस्ट हो जाता है। UPPCS की कोई सी भी आप परीक्षा दे रहे हैं, RO ARO दे रहे हैं, UPPCS दे रहे हैं, लोअर दे रहे हैं, या इसके अलावा और भी कई परीक्षाएं होती हैं वो भी दे रहे हैं, तो सभी में जो है इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। और ये साइंस के हो जाते हैं 50 क्वेश्चन। इसी तरह से सभी सब्जेक्ट की जो आपको टेस्ट मिलने वाले हैं तो 50 क्वेश्चन के डेली आपको यहाँ पर टेस्ट मिल रहे हैं। इसके अलावा हमारे चैनल पर जो है 150 क्वेश्चन के टेस्ट भी अपलोड हैं, अगर आपने नहीं देखे तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं UPPCS के लिए। फिलहाल जो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हमारा फैदम हो गया है और फैदम का जो मान है 1.83 मीटर यहाँ पर हो जाता है एक फैदम का मान, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन हमारा।
हवाई जहाज तथा पोतों की गहराई नोट में प्रदर्शित की जाती है, हंड्रेड नोट की गति कितनी होगी? हंड्रेड नोट की गति कितनी होगी? हवाई जहाज तथा पोतों की गति जो है नोट में प्रदर्शित की जाती है, ये तो हम आपको पहले क्वेश्चन में बता चुके हैं, ठीक है। तो अब आपको बताना है नोट की गति कितनी होती है। अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। तो ये हो जाएगी हवाई जहाज़ तथा पोतों की गति नोट में प्रदर्शित की जाती है। तो सबसे पहले आपको ये समझना है जो नोट गति की, नोट जो है वो गति की इकाई हो जाती है, ठीक है। ये जो नोट होती है, ये जो है नोट है, ये आपकी गति की इकाई है, कितनी जो है गति हो जाती है वो नोट में ही मापी जाती है। इसके बाद एक नोटिकल मील बराबर एक प्रति घंटा के बराबर होती है, ठीक है। एक नोटिकल मील, ठीक है, नोटिकल मील किसके बराबर हो जाएगा? तो एक नोटिकल मील बराबर किसके हो जाएगा? वन पॉइंट वन फाइव मील के बराबर, ठीक है। ये हो जाता है यहाँ पर इसका वन नोटिकल मील और वन पॉइंट वन फाइव मील जो है ये आपके यहाँ समतुल्य हो जाएंगे। समतुल्य मतलब बराबर हो जाएंगे, ठीक है। इतनी बात आपको समझ लेनी है। और इस तरह से अगर सौ की बात की गई है, ठीक है, तो सौ गुना आपको करना है एक सौ वन पॉइंट वन फाइव, तो बराबर कितना हो जाता है? तो ये हो जाएगा हमारा एक सौ पंद्रह, ठीक है। और एक सौ पंद्रह किस में दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी में यहाँ पर दिया गया है एक सौ पंद्रह, ठीक है। आपसे पूछा गया है जो जहाज़ों की इकाई है वो नोटिकल मील में प्रदर्शित की गई है। एक नोटिकल मील का मतलब हो जाता है वन पॉइंट वन फाइव मील, और जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे सौ से की हमें जो है सौ नोट की गति हमें बतानी है, तो सौ गुना वन पॉइंट वन फाइव मील हम कर लेते हैं, तो हमारी जो आ, मील प्रति घंटा के बराबर आ जाती है वो आ जाती है एक सौ पंद्रह। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका माना जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक किलो वाट घंटा का मान होता है, जो एक किलो वाट घंटा है उसका मान क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है यहाँ से। तो इसका जो मान होता है एक किलो वाट घंटा का, तो ये होता है हमारा थ्री पॉइंट सिक्स गुना दस की पावर सिक्स जूल, ठीक है। ये हो जाता है यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। दिखाया गया आपको थ्री पॉइंट सिक्स गुणा दस की पावर सिक्स जूल, ठीक है। ये हो जाता है एक किलोवाट घंटा का मान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से हो जाएगा। और ये भी क्वेश्चन जो है पूछा गया है UPPCS की परीक्षा में। माप की कौन सी इकाई है जो जीरो पॉइंट थ्री नाइन से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है? कौन सी इकाई हो जाएगी जीरो पॉइंट थ्री नाइन से गुना करने पर जिसमें इंच प्राप्त होगा? ये क्वेश्चन कई बार देखा गया है, ठीक है, कई बार जो है प्रैक्टिस सेट में हमने कराए हैं, उसमें भी जो है ये क्वेश्चन आपको दिखाया गया था प्रैक्टिस सेट में। तो सेंटीमीटर से आपका इंच प्राप्त हो जाएगा। अगर आप सेंटीमीटर को गुना करेंगे जीरो पॉइंट थ्री नाइन से तो तब आपको जो है ये प्राप्त हो जाएगा, ठीक है।
और सेंटीमीटर में जो गुना करेंगे आप zero point three nine three seven का गुना करने पर जो इंच प्राप्त आपको हो जाएगा। और एक मीटर बराबर उनतालीस पॉइंट सैंतीस इंच के होता है। एक मीटर बराबर कितना होता है तो उनतालीस पॉइंट सैंतीस इंच होता है, ठीक है। तो एक अगर मीटर की बात करेंगे तो एक मीटर बराबर कितना इंच होता है, तो इंच हो जाएंगे एक मीटर में आपके उनतालीस पॉइंट सैंतीस। इतनी बात आपको समझ लेनी है। इसके अलावा इसके अलावा अगर आप गुना करते हैं आ, सेंटीमीटर को तो zero point three nine three seven इसको आप जो है गुना करेंगे तो आपको फिर जो है यहाँ से इंच प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से जो है इंच बनाए जाते हैं, ठीक है। इतनी बात आपको यहाँ पर समझ लेनी है। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपने देख लिया है, बी हो जाता है यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर। तेल का एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है? तेल का एक बैरल होता है, ये भी जो क्वेश्चन हमारा आया था प्रैक्टिस सेट में। और तेल का जो एक बैरल है वो होता है हमारा 1.59 लीटर के बराबर, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये हो जाता है। तेल का एक बैरल एक सौ उनसठ लीटर के बराबर आपका हो जाएगा। एक नैनोमीटर बराबर होता है, जो एक नैनोमीटर है वो किसके बराबर होगा? तो एक नैनोमीटर बराबर हो जाता है आपका दस की पावर माइनस सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। दस की पावर माइनस सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका एक नैनोमीटर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, सूची एक को जो है सूची दो से सुमेलित करना है और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का भी आपको चुनाव करना है। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं जो हमें पता है वो हम देख लेते हैं। तो सिस्मोग्राफ जो है हमें पता है, सिस्मोग्राफ आपका संबंधित हो जाता है भूकंप से। तो बी का एक हमें देखना है, तो बी का एक तो कई सारों में दिया गया है। इसके बाद हमें पता है जो हो जाता है हाइग्रोमीटर, ये आपका आर्द्र आर्द्रता से संबंधित हो जाता है। तो इस तरह से हमारा जो डी का चार हो जाएगा और डी का चार हमारा दिया गया है, डी का चार भी हमारा जो है इसमें भी दिया गया है, इसमें भी दिया गया है, ठीक है। एनिमोमीटर की बात करेंगे तो यह आपका हो जाता है वेग से संबंधित, ए का तीन हो जाएगा और ए का तीन दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। ए का तीन हो जाएगा, बी का हमारा एक हो जाएगा और सी का हो जाता है हमारा दो, यानी बैरोग्राफ जो है वायुमंडलीय दाब से संबंधित हो जाएगा, तो सी का दो हो जाएगा और डी का हमारा चार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, ऑक्सीनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। जो ऑक्सीनोमीटर होता है उसका प्रयोग कहाँ किया जाता है?
तो ऑक्सीनोमीटर का जो प्रयोग है वो किया जाएगा आपका वृद्धि दर मापने में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। और इसमें जो है इसका जो प्रयोग है वो पौधों की वृद्धि दर मापने में किया जाता है, ठीक है। जो ऑक्सीनोमीटर है इसमें मापी जाती है वृद्धि किसकी, तो पौधों की वृद्धि जो है इसमें मापी जाती है, ठीक है। पौधों की वृद्धि को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है ऑक्सीनोमीटर का। और ये जो ऑक्सीनोमीटर है सूक्ष्म आकार का जो है एक माइक्रोमीटर होता है जिसमें पौधों की जो है वृद्धि मापी जाती है। इसका प्रयोग कहाँ किया जाएगा, तो इसका प्रयोग जो है वो आपका प्रयोगशाला और खेतों में भी किया जा सकता है, ठीक है। ये क्या होता है, तो ये ऑक्सीनोमीटर जो एक सूक्ष्म आकार का एक माइक्रोमीटर होता है जिससे आपको पौधों की वृद्धि का पता चल जाएगा कि पौधे में कितनी वृद्धि हो रही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाता है। निम्नलिखित युग्मों में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, कौन सा हो जाएगा इनमें से जो सही सुमेलित आपका नहीं दिखाया गया है। तो ओडोमीटर की बात करेंगे तो वाहनों के पहिए द्वारा तय की गई दूरी, ये कहा जाता है आपका ओडोमीटर, ठीक है। जो मीटर होता है आपका वो किससे चलता है, तो उसका जो लिंक होता है वो आपके पहिए से होता है, ठीक है। और पहिए के द्वारा जो है वो फिर मीटर में जो एक वायर के जरिए मीटर घूमता है, तो उससे जो है इसको पता चलता है उसको क्या कहा जाएगा, तो उसको जिसको हम मीटर कहते हैं उसको जो है ओडोमीटर कहा जाता है, ठीक है। तो ये तो आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित इनमें से नहीं है। ऑन्डोमीटर की बात की गई है विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने के लिए किया जाता है, ठीक है। जो विद्युत चुंबकीय तरंग होते हैं उनकी जो आवृत्ति होती है उसको मापने में प्रयोग किया जाता है ओंडोमीटर का। ऑडियोमीटर ये ध्वनि तीव्रता का जो है मापक युक्ति होती है ऑडियोमीटर, आप ये भी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। और आगे आ जाता है आपका जो एमीटर है, तो ये आपका विद्युत शक्ति की माप से संबंधित नहीं होगा एमीटर। एमीटर किससे संबंधित हो जाएगा, तो एमीटर जो है ये आपका विद्युत धारा से संबंधित हो जाएगा, विद्युत धारा से जो है ये संबंधित आपका होने वाला है। आपसे पूछा गया विद्युत शक्ति का मात्रक, तो ये आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा। आपसे पूछा गया था सुमेलित कौन सा नहीं है, तो केवल डी हो जाएगा जो आपका यहाँ पर सुमेलित नहीं दिया गया है, बाकी आपके सभी सुमेलित दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, पारे का साधारणतः तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता है। क्या विशेषता हो जाती है इसकी, ये आपको बताना है। पारे का साधारणतः तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है, इसकी विशेषता क्या है वो आपको बताना है। तो इसकी जो विशेषता हो जाती है वो हो जाती है उच्च संचालन शक्ति, ठीक है। उच्च संचालन शक्ति हो जाती है आपकी पारे का जो साधारण तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है इसी वजह से, ठीक है। और तापमापी जो एक ऐसा यंत्र होता है जिसमें ताप मापा जाता है, तापमापी को तो जानते ही हैं, जिसमें ताप मापा जाएगा वो तापमापी हो जाता है। और इसमें जो है मुख्य रूप से क्या क्या भरा जाता है, तो इसमें अल्कोहल और पारा ही ऐसा द्रव है जो थर्मामीटर में प्रयोग किया जाता है। थर्मामीटर होता है जिससे हम बुखार अपना जो है चेक चेक करते हैं, बुखार की जो है जांच कराते हैं, वो जो है हमारा थर्मामीटर होता है। और उसमें केवल अल्कोहल भरी जा सकती है या फिर उसमें पारा ही भरा जा सकता है, ठीक है। और इसमें जो है थर्मामीटर में इन दोनों का प्रयोग आप कर सकते हैं। और जो अल्कोहल है उनका प्रयोग कब किया जाएगा, तो जो अल्कोहल का प्रयोग किया जाएगा चालीस डिग्री से जो है कम तापमान होगा उस समय जो है आप प्रयोग करेंगे आप अल्कोहल का, ठीक है। चालीस डिग्री सेंटीग्रेड से अगर कम तापमान है, और इसके अगर ऊपर तापमान है तो फिर आप जो है आपको लेना होगा पारे वाला, ठीक है। तो फिर जो है आपको इसमें भरना पड़ेगा पारा, उससे जो है आपका पता चल जाएगा। और पारा ही क्यों भरा जाता है, तो पारे में जो है उच्च संचालन शक्ति पाई जाती है, ठीक है, और इसे तापमान में होने वाले परिवर्तन को आसानी से प्रदर्शित कर देता है, इसलिए पारे का उपयोग किया जाता है उच्च संचालन शक्ति के जो आपके मापक यंत्र होते हैं उनमें, ठीक है। इतनी बात आपको समझ लेनी है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पारा जो है कितने ताप का जो है मापन कर सकता है, तो पारा कर सकता है तीन सौ सत्तावन डिग्री सेल्सियस पर तारा जो है पारा जो है वो उबलने लगता है, ठीक है। तो इतने तक तो जो है वो आपको बता सकता है, इससे ऊपर जो है फिर वो आपका जो मापक यंत्र है वो फट जाएगा, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से समझ लेनी है। एक सक्सेस टेंट प्रयुक्त होता है, जो सक्सेस टेंट होता है वो प्रयुक्त होता है किस में, तो ये प्रयुक्त हो जाता है आपका वस्तु की ऊंचाई मापने के लिए एक सक्सेस टेंट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। सक्सेस टेंट जो है वो किसी वस्तु की ऊंचाई मापने वाला एक यंत्र होता है और इसकी सहायता से दो वस्तुओं के बीच का जो कोणीय दूरी है वो भी मापी जाती है। दो वस्तु होती हैं, एक यहाँ पर है एक यहाँ पर है, जो इनके जो कोणीय दूरी है वो भी मापी जाएगी, तो वो भी हो जाता है आपका सक्सेस टेंट, ठीक है। इंपॉर्टेंट यहाँ से ये हो जाएगा, कोणीय दूरी भी यहाँ से मापी जाएगी और इसकी ऊंचाई भी जो है वहाँ से आप माप सकते हैं। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो प्रकाश की जो तीव्रता मापी जाएगी वो मापी जाएगी आपकी लक्ष्य मीटर में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। लक्ष्य मीटर का जो प्रयोग है वो प्रकाश की तीव्रता मापने हेतु किया जाता है। इतनी बातें यहाँ से आपको समझ लेनी है, ठीक है। बाकी का आपको पता है जो एनीमोमीटर है ये आपका हवा की जो है गति को मापता है, वायु वेग से संबंधित हो जाएगा। कैलोरीमीटर जो है कैलोरी को मापता है और अल्टीमीटर जो है अल्टीमीटर जो है ये विमानों की गति को मापता है। इस तरह से भी आप इनको सभी को याद रख सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का भी आपको चयन यहाँ पर करना है। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन सा जो है इनमें से सही हो जाता है, वो हम देख लेते हैं। सही उत्तर का ही आपको चयन करना है केवल। तो सबसे पहले जो स्टेथोस्कोप है वो किससे संबंधित हो जाता है? स्टेथोस्कोप हो जाता है ये हमारा जो दिल की धड़कन है उससे सुनने से, हृदय की जो ध्वनि उसको सुनने के लिए आपका स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं डॉक्टर, ठीक है। इसके अलावा स्फिग्मोमैनोमीटर आ जाता है, तो स्फिग्मोमैनोमीटर से आपका रक्त की चाप का पता चलता है। जब आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, रक्तचाप बढ़ जाता है, उस समय जो है आपके काम आने वाला है वहाँ पर स्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक है। तो ए का तीन हो जाएगा और बी का हमारा हो जाता है चार, और ये दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। इसके अलावा जो हो जाता है हमारा कैरोटोमीटर, तो कैरोट जो है, कैरेट में क्या मापा जाता है? तो सोने की शुद्धता का पता लगाया जाए कैरेट में कितने कैरेट का सोना है, ठीक है। तो ये मापा जाता है आपका सोने की शुद्धता का पता लगाया जाता है कैरोटमीटर में। और लक्स मीटर में आपका मापा जाता है जो प्रकाश की तीव्रता होती है, जब प्रकाश है कितनी तेज़ जा रहा है, प्रकाश की जो तीव्रता वो मापी जाएगी, तो वो मापी जाएगी आपकी लक्स मीटर में। इस तरह से ए का तीन हो जाएगा, बी का चार, सी का दो और डी का हो जाता है हमारा एक। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट ये माना जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रक्तदाब मापने में यंत्र का क्या नाम है? जो रक्तदाब मापने के यंत्र है उसका क्या नाम है? तो रक्त, रक्त के जो दाब को मापेगा, जो हमारा बीपी, इसको ब्लड प्रेशर कहा जाएगा रक्तदाब को, तो ब्लड प्रेशर को जो मापेगा वो मापेगा हमारा स्फिग्मोमैनोमीटर। और स्फिग्मोमैनोमीटर किस में दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है आपका स्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक है। यहाँ से जो है स्फिग्मोमैनोमीटर ये एक रक्त दाब मापी यंत्र होता है और इसका जो प्रयोग है वो किया जाता है आपका जब किसी का बीपी बढ़ रहा है या फिर किसी का बीपी जो है ब्लड प्रेशर जो है वो घट रहा है, उसको मापने के लिए जो है प्रयोग किया जाता है आपका स्फिग्मोमैनोमीटर। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से समझ लेनी है। अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा, निम्नलिखित युक्तियों में से किसके द्वारा भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है? निम्नलिखित में से किन युक्तियों में किसके द्वारा भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है वो आपको बताना है। तो भूकंप की जो तीव्रता का मापन किया जाएगा वो किया जाता है आपका सिस्मोग्राफ के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका माना जाएगा। सिस्मोग्राफ क्या होता है? तो सिस्मोग्राफ जो है ये होता है जो भूकंप की तीव्रता मापी जाती है, भूकंप कितनी तेज आया है उसको जो है मापा जाएगा आपका सिस्मोग्राफ के द्वारा। इसके बाद यहाँ दिया गया है एक आपका दिया गया है स्टेथोस्कोप। तो स्टेथोस्कोप से जो है हृदय और फेफड़ों को जो है आवाज़ सुनने के लिए डॉक्टर इसका इस्तेमाल करते हैं, जो अपने कान में लगाकर और आपकी जो है।
छाती पर लगा देते हैं, वो जो है आपका हो जाता है स्टेथोस्कोप। काइमोग्राफ की बात की गई, जो काइमोग्राफ है तो शरीर की जो विभिन्न क्रियाएं होती हैं, ठीक है, शरीर की क्रियाओं का जो ग्राफ होता है उसको जो है निरूपित करने के लिए, जैसे रक्तचाप है, हृदय की धड़कन है, उन चीज़ों को बताने के लिए प्रयोग किया जाता है आपका काइमोग्राफ का। और एक होता है आपका पेरिस्कोप। तो पेरिस्कोप जो है कहीं ना कहीं प्रकाश का जो परावर्तन होता है उसके उसके सिद्धांत पर काम करने वाला एक यंत्र ये हो जाता है। और इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, सबसे जो ज़्यादा किया जाता है पेरिस्कोप का, तो जितनी भी आपकी पनडुब्बियाँ होती है ना, उनमें जो है आपका पेरिस्कोप का जो है पेरिस्कोप का जो है उपयोग किया जाता है, ठीक है। आपसे पूछा गया था तीव्रता, भूकंप की तीव्रता, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका करेक्ट हो गया है। अगला क्वेश्चन है, वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री तापमान मापने हेतु उपयुक्त होता है, तो वह कौन सा हो जाएगा? थर्मामीटर हो जाएगा जो 2000 डिग्री तापमान मापने हेतु उपयुक्त हो जाएगा। तो 2000 डिग्री और या फिर इससे ऊपर का जो तापमान होता है उसको मापने हेतु या उसके लिए जो है आपका प्रयोग किया जाएगा पायरोमीटर का। और पायरोमीटर किस में दिया गया है? तो पायरोमीटर दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। पूर्व विकिरण जिसको रेडिएशन कहा जाता है और पायरोमीटर, इसको जो है मापने के लिए आपको जो आपकी 2000 है, 2000 से ऊपर का जो ताप है, इसको मापने के लिए पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये आपका हो जाता है। क्वेश्चन तो सारे इंपॉर्टेंट हैं, सारे जो है क्वेश्चन आपके लिए छांट छांट कर लाए गए हैं। पायर हीलियोमीटर का प्रयोग निम्न में से किसे मापने के लिए किया जाता है? पायर हीलियोमीटर का प्रयोग किया जाएगा, किसको मापने के लिए किया जाएगा? तो पायर हीलियो का जो प्रयोग है ये मापने के लिए किया जाता है, जो सोलर रेडिएशन होता है उसको मापने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो सोलर जो आपका रेडिएशन है वो दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर बी में, ये हो जाएगा आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। पायर हीलियोमीटर का जो प्रयोग है सोलर रेडिएशन को मापने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और इस सेट में हमने आपको दिए हैं टोटल पचास क्वेश्चन। इसी तरह के क्वेश्चन जो हैं, इसी तरह के जो टेस्ट हैं वो आपको डेली मिलते रहेंगे। आपका काम है केवल चैनल से बने रहना है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी आप शेयर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा हो जाता है पचास। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे 1500 सेंटीग्रेड के अधिक ताप मापन हेतु प्रयोग में लाया जाता है? ठीक है, किसको लाया जाता है जो हमारा होता है 1500 डिग्री से। अभी पिछले क्वेश्चन में हमने आपको बताया, क्वेश्चन एक है, एग्जामिनर में आपको लैंग्वेज बदल दिया और आपसे पूछ लिया गया है दोबारा से वही क्वेश्चन।
ठीक है। अगली बार हो सकता है इस बार जो है इसी क्वेश्चन को कुछ दूसरे तरह से पूछ लिया जाए, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए जो आपका ज़्यादा तापमान है, जो आपका 2000 डिग्री से भी ऊपर का तापमान है, उसको मापने के लिए जो है प्रयोग किया जाता है आपका पायरोमीटर का, ठीक है। 2000 डिग्री या फिर इससे ऊपर का जो भी तापमान होता है, 1500 डिग्री का भी होता है, तो उसको मापने के लिए जो आपका प्रयोग में लाया जाएगा वो लाया जाएगा पायरोमीटर का। और पायरोमीटर दिया गया आपका ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से समझ लेनी है। जब उच्च तापमान हो जाता है उसको मापा जाएगा आपका पायरोमीटर, बस इतनी सी बात आपको समझ लेनी है, ठीक है। चलिए दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है ये आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इसी तरह के और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। और इस वीडियो की जो है फ्री PDF भी आपको मिलने वाली है, बिल्कुल भी आपको जो है घबराना नहीं है। अगर आपका टेस्ट इसमें नहीं लगा है तो आप जो है अपने घर पर भी जो है उस टेस्ट को लगा सकते हैं। केवल टेलीग्राम चैनल से आपको जुड़ना है और अपने मोबाइल में उस PDF को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।